तो गाइस देख सकते हो कुछ इस टाइप से full H D H D R look आप लोग भी अपने फोटो पे अप्लाई करना चाहते होगे, बट सही तरीके से नहीं हो पाती होगी। आप लोग की जो साइड साइड ब्लैक ब्लैक आ जाता है वो आप लोग का नहीं जाता। तो गाइस आप लोग ने सही वीडियो पे क्लिक किया क्योंकि आज की वीडियो में जो मैं बताऊंगा एंड रियल तरीके से वर्क रहेगा। तो गाइस आप लोग अगर मिस करते हो इस वाली वीडियो को तो आप लोग कुछ समझ नहीं पाओगे कैसे एच डी आर लुक दिया जाता है। एंड गाइस यही ओरिजिनल फोटो देख लो कितनी बेकार लग रही है। यही फोटो की एडिटिंग मैंने जो करी है वो नेक्स्ट लेवल की है। तो गाइस आप लोग उसको करना चाहते हो तो वीडियो पूरा वॉच करना। आप लोग को बता दूँ, आप अगर मिस करते हो तो आप लोग को कुछ समझ में नहीं आएगा। गाइस देख सकते हो मेरे फेस पे कुछ इस टाइप से एडिटिंग है, अभी देख सकते हो यहाँ पे। इतना करने के बाद आप लोग को पूरी एडिटिंग मिल जाएगी इस टाइप की। तो गाइस आप लोग पूरा वॉच करो, एक ही गुजारिश है। एंड आप लोग को जो साइड साइड ब्लैक ब्लैक आ जाता है, गारंटी दे रहा हूँ आज की वीडियो में नहीं आएगा। एंड नेक्स्ट लेवल की एडिटिंग करने वाले हो आज की वीडियो में। तो वीडियो को शुरू कर लेते हैं एंड ओरिजिनल फोटो पे आ जाते हैं। तो गाइस ओरिजिनल फोटो पे आने के बाद गाइस अभी आप लोग को एक बात बता दूँ, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और वीडियो अच्छी ना लगे तो गाइज आप लोग डिसलाइक करके जा सकते हो। तो गाइज अभी आप लोग कर लो, एक ही गुजारिश है, तो उसके बाद आप लोग बताना। तो गाइज अभी आप लोग टूल आइकन पे क्लिक कर लेना, टूल इमेज पे आना एंड गाइज डायरेक्ट से एमिनेशन वाले ऑप्शन पे आ जाना। एमिनेशन वाले ऑप्शन पे आने के बाद इसको अराउंड इतना कर लेना होगा एंड यहाँ पे सैचुरेशन को प्लस कर लेना होगा। एंड गाइज उसके बाद गाइज अभी आप लोग को यहाँ पे हाईलाइट को माइनस कर देना होगा एंड हाईलाइट को माइनस करते कुछ इस टाइप से लुक हो जाएगा। राइट टिक देख सकते हो बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर कुछ इस टाइप से एडिटिंग हो गई। एंड गाइस टूल आइकन पे फिर से क्लिक करके यहाँ पे आप लोग को सिलेक्टिव वाला ऑप्शन यूज़ करना होगा। जितना भी ब्लैक पार्ट रहेगा वो आप लोग का वहाँ पे व्हाइट हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे आप लोग को रियल तरीके से वर्क करके दिखा रहा हूँ, तो देख सकते हो बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर कितना फेस पे यहाँ पे व्हाइटनेस आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे प्रोटेक्ट वाला एक ऑप्शन दिख रहा है, तो प्रोटेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। एंड गाइज यहाँ पे अभी आप लोग को स्पॉट लाइट मिली हुई तो इसको कॉम्बो टू पे रहना, कॉम्बो टू पे स्पॉट लाइट इतना करना। एंड स्किन स्मूथिंग को अभी आप लोग इतना कर लो। उसके बाद यहाँ पे आइस क्लियरिटी को जो रहेगा यहाँ पे कुछ इस टाइप से इंक्रीज कर देना। एंड यहाँ पे आप लोग को दोनों को माइनस कर देना होगा लास्ट में। एंड देख सकते हो कुछ इस टाइप से माइनस करने के बाद राइट टिक कर देना होगा। एंड बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर देख सकते हो कुछ इस टाइप से लुक हो जाएगा। गाइस लुक होने के बाद टूल आइकन पे क्लिक करना, डिटेल वाले ऑप्शन पे आना एंड स्ट्रक्चर को हल्का फुल कर देना। एंड कुछ इस टाइप से इसके बाद गाइस यहाँ पे शार्पिंग जो रहेगी हम लोग उसको इंक्रीज कर लेते हैं। एंड इंक्रीज करने के बाद देख सकते हो नेक्स्ट लेवल की एडिटिंग यहाँ पे होगी। फेस ब्लैक से व्हाइट हो चुका है एंड व्हाइट होने के बाद कुछ इस टाइप से लुक आप लोग का शो होगा। एंड गाइस इतना करने के बाद शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना ऊपर। एंड यहाँ पे ऊपर क्लिक करने के बाद गाइस अभी आप लोग को मेन ट्रिक बताने वाला हूँ। यहाँ पे फेस गोरा हो चुका है, बट यहाँ पे हम लोग की स्मूथिंग थी वो जो आप लोग को साइड साइड ब्लैक ब्लैक आ जाता है वो आप लोग का नहीं आएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना है, स्मूथिंग नेक्स्ट लेवल की। एंड यहाँ पे आप लोग सीख सकते हो कौन से टूल से मैंने आप लोग को नेक्स्ट लेवल की एडिटिंग सिखाई है। तो गाइज आप जान सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, मिस मत करना वीडियो को। अब मेन मेन ट्रिक आने वाली है। तो गाइज अभी आप लोग टूल वाले आइकन पे क्लिक कर लो। यहाँ पे मैं क्लिक कर चुका हूँ एंड यहाँ पे आप लोग को इतना करना होगा, यहाँ नीचे स्क्रोल डाउन करना होगा एंड ऊपर वाले यहाँ पे देख सकते हो बेसिक वाले पे रहना होगा एंड ये वाला टूल यूज़ करना होगा। नीचे से सेकंड वाला टूल है, देख सकते हो कुछ इस टाइप से। एंड इसके बाद सेटिंग वाले ऑप्शन पे आ जाना है। गाइस यहाँ पे आप लोग सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। एंड इसकी सेटिंग क्या रहेगी, सेंसिटिव पेन पे क्लिक करना है, स्मूथेड करना है एंड फ्लो को चेंज करना गाइस यहाँ पे।
फ्लो को कुछ इस टाइप से रखना है जितना आप लोग को समझ में आ सके। तो गाइस यहाँ पे मैं आप लोग को सिखा रहा हूँ, तो इसको आप लोग को फ्लो को मेरे हिसाब से रखना होगा एंड ध्यान से रखना होगा। एंड फाइव यहाँ पे रख लेना, फाइव एंड सिक्स रखना। एंड इसके बाद बैक बैक आने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोग स्मूदिंग स्टार्ट कर देना कुछ इस टाइप से, जैसे मैं यहाँ पे ब्रश चला रहा हूँ। एंड आप लोग का जो साइड साइड ब्लैक ब्लैक आ जाता है वो कैसे आता है गाइस, तो मैं आप लोग को बता दूँ, आप लोग ब्रश सही तरीके से नहीं चलाते, इसी वजह से आप लोग का जो साइड साइड ब्लैक ब्लैक रहता है वो नहीं, वो आप लोग का नहीं छोड़ता है। एंड यहाँ पे देख सकते हो मेरा फेस पे ब्लैक ब्लैक जरा सा भी नहीं आ रहा है। तो गाइस आप लोग इसको यूज़ करना, ये टूल यूज़ करके आप लोग मुझे कमेंट करना कैसा है यहाँ पे इसका वर्क है। एंड आप लोग सीख सकते हो कुछ इस टाइप से स्मूदिंग, अगर वीडियो पूरी वॉच करे होगे तो देख सकते हो मेरे फेस पे नेक्स्ट लेवल की स्मूदिंग हो रही है। तो इस टाइप की स्मूदिंग आप लोग भी अपने फोटो में कर सकते हो। तो गाइस इतनी स्मूदिंग आप लोग अपने फोटो पे कर लो। एंड I hope video सबको अच्छी लगे तो वीडियो के क्लिक जरूर कर देना। एंड ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो रही थी इस वजह से फुल फुल एडिटिंग नहीं है, नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को फुल एडिटिंग मिल जाएगी गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।